एट प्रेजेंट यानी कि वर्तमान में हमारा प्लेनेट अर्थ कुछ ऐसा दिखता है। अगर इसको मैप की फॉर्म में देखें तो कुछ ऐसा, इसमें बड़े बड़े लैंड मासेस यानी कि भूभाग हैं जिनको हम कॉन्टिनेंट्स यानी कि महाद्वीप कहते हैं, और साथ ही जो बचा हुआ एरिया है उसमें पानी है जिनको हम ओशियंस यानी कि महासागर कहते हैं। लेकिन क्या हमेशा से प्लेनेट अर्थ पर सब कुछ ऐसा ही था? तो आंसर होगा नहीं। तो पहले कैसा था हमारा प्लेनेट अर्थ, आइए जानते हैं। हेलो एंड welcome everyone, मेरा नाम है संदीप। दोस्तों, करीबन तीन साल पहले मैंने इसी चैनल पर एक world map series बनाई थी जिसमें मैंने सभी कॉन्टिनेंट्स को एक एक करके डिटेल में कवर किया था और वो सीरीज लोगों को बहुत पसंद आई थी। एंड I think YouTube पर वो सबसे ज़्यादा देखी हुई वर्ल्ड मैप बेस्ड वीडियोस होंगी। तब मेरे पास ढंग का Mic नहीं था, इस वजह से साउंड इश्यूज थे वीडियोस में। स्टिल लोगों ने बहुत पसंद किया उन वीडियोस को, so thank you very much. तो दोस्तों, मैंने सोचा क्यों ना तीन साल बाद फिर से world map series बनाई जाए एक नए तरीके से, नई इन्फॉर्मेशंस के साथ और भी डिटेल में। आप लोगों के लिए मैं हर वीक एक नई वीडियो अपलोड करूंगा इस world map series की, एंड I hope इस world map series से आप सभी को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। पहली वीडियो थोड़ा अलग रहने वाली है, इसमें मैप पर डिस्कशन ज्यादा नहीं होगा क्योंकि पहले ये जानना भी जरूरी है कि हमारा प्लेनेट अर्थ करोड़ों साल पहले कैसा दिखता था और टाइम के साथ कैसे इसमें बदलाव आए। क्या आपको कभी वर्ल्ड मैप को देखते हुए ऐसा लगा कि कुछ कॉन्टिनेंट्स एक दूसरे से परफेक्टली फिट हो सकते हैं, बिल्कुल एक पजल की तरह? फॉर एग्जाम्पल साउथ अमेरिकन और अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। कुछ ऐसा ही अल्फ्रेड वेगेनर को भी लगा और ईयर 1912 में उन्होंने अपनी continental drift theory में बताया कि करीबन 225 मिलियन ईयर्स एगो, यानी कि करीबन 22 करोड़ 50 लाख साल पहले हमारी अर्थ पर एक बहुत बड़ा लैंडमास हुआ करता था और चारों तरफ ये पानी से घिरा हुआ था। इस बड़े लैंडमास को पैंजिया का नाम दिया गया और साथ ही चारों तरफ जो पानी था उसको Panthalassa का नाम दिया गया। पैंजिया और Panthalassa दोनों ग्रीक वर्ड हैं। Pangea का मतलब है ऑल अर्थ और Panthalassa का मतलब है ऑल वाटर। एल्फ्रेड ने बताया कि करीबन 200 मिलियन ईयर्स एगो Pangea का टूटना स्टार्ट हुआ और Pangea दो हिस्सों में टूटा। इस ऊपर वाले लैंडमास को कहा गया लॉरेशिया या फिर अंगरालैंड और नीचे वाले लैंडमास को कहा गया गोंडवाना लैंड। लॉरेशिया और गोंडवाना के बीच का जो पानी वाला एरिया था इसको कहा गया टेथिस सी यानी कि टेथिस सागर। उसके बाद लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड भी टाइम के साथ साथ टूटते रहे। लॉरेशिया को अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको आज का नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और एशिया का कुछ हिस्सा दिखाई देगा। यूरोप और एशिया के इस हिस्से को हम यूरेशिया भी कह सकते हैं। वहीं गोंडवाना लैंड में आपको आज का South America, Africa, Antarctica, Australia और इंडिया दिखाई देगा। जी हाँ, हमारे इंडिया का जो अधिकतर लैंडमास है वो पहले गोंडवाना लैंड का पार्ट हुआ करता था। टाइम के साथ ये लैंडमास के टुकड़े मूव करते रहे। स्पेसिफिकली अगर हम इंडियन लैंडमास की बात करें तो ये गोंडवाना लैंड से टूटकर ऊपर की तरफ मूव करने लगा और एशियन लैंडमास से जाके टकराया। जिस एशियन लैंडमास से यहाँ पर मैं टकराने की बात कर रहा हूं वहां पर आज का तिब्बत रीजन प्रेजेंट है। और जब ये दो लैंड मासेस टकराए तो उसकी वजह से फॉर्मेशन हुआ हिमालयन माउंटेन रेंज का। और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर टीथिस सी हुआ करती थी, लेकिन वो नहीं रही क्योंकि इस जगह को कवर कर लिया था इंडियन लैंडमास ने।
इसी वजह से एट प्रेजेंट कुछ ऐसा हाल है हमारी प्लेनेट अर्थ का। दोस्तों, अब बात आती है कि ये लैंड मासेस मूव कैसे कर रहे हैं, तो उसका आंसर है प्लेट टेक्टोनिक्स। आइए जानते हैं इसके बारे में। हमारी अर्थ की सरफेस पर हम आराम से रह रहे हैं, लेकिन हमारे पैरों के हजारों किलोमीटर्स नीचे हमारा प्लेनेट अर्थ उबल रहा है। अगर हमारी अर्थ को लेयर्स में बांटा जाए तो इसके सबसे अंदर के हिस्से को कोर कहा जाता है। उसके बाद मेंटल लेयर आती है और मेंटल की आउटर सरफेस या फिर हम कहें अर्थ की आउटर मोस्ट सरफेस को Lithosphere कहते हैं। हम अर्थ के जितना अंदर जाएंगे उतना टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। इनफैक्ट अर्थ के कोर का टेम्परेचर 4400 डिग्री सेल्सियस से लेकर 6000 डिग्री सेल्सियस तक होता है। अर्थ के कोर में इतनी गर्मी की वजह से मेंटल लेयर में जो रॉक्स हैं यानी कि जो पत्थर हैं वो पिघल जाते हैं और सेमी लिक्विड फॉर्म में बदल जाते हैं। इस सेमी लिक्विड को Magma कहते हैं। लेकिन अर्थ या फिर कहें मेंटल की आउटर मोस्ट लेयर यानी कि Lithosphere एक सॉलिड सरफेस है और ये सरफेस Magma के ऊपर फ्लोट यानी कि तैर रही है। तो आउटर मोस्ट लेयर पर हमें लैंड और ओशियंस दो चीजें दिखाई देती हैं। इसी वजह से Lithosphere को दो लेयर्स में सब कैटेगराइज किया जाता है, अपर लेयर और लोअर लेयर। अपर लेयर का मतलब है लैंड सरफेस यानी कि जहां पर हम रहते हैं। लोअर लेयर यानी कि ओशन फ्लोर यानी कि जो ओशन की जो सरफेस है। तो ओशन और कॉन्टिनेंट्स दोनों Lithosphere में हैं और Magma के ऊपर फ्लोट कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अर्थ के कोर में बहुत ज्यादा गर्मी है, इस गर्मी की वजह से अर्थ के कोर में बहुत ज्यादा एनर्जी जनरेट होती है और ये एनर्जी बाहर की तरफ निकलने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से ये एनर्जी मेंटल पर फोर्स डालती है और मेंटल पर जब फोर्स पड़ेगा तो मेंटल में जो Magma है वो बाहर की तरफ निकलने की कोशिश करेगा और एक टाइम ऐसा आएगा कि इस फोर्स की वजह से Magma Lithosphere को तोड़ देगा। Lithosphere के इन टुकड़ों को प्लेट्स कहा जाता है। हमारा Lithosphere 20 से भी ज्यादा प्लेट्स में टूटा हुआ है। हर प्लेट का अलग साइज, शेप और थिकनेस है। इन प्लेट्स को मेजरली दो हिस्सों में कैटेगराइज किया गया है, Major plates और माइनर प्लेट्स। ये सात Major plates हैं और अगर सबसे बड़ी प्लेट की बात करें तो वो है पैसिफिक प्लेट। दोस्तों, मैंने आपको बताया था उस फोर्स के बारे में जिसकी वजह से Lithosphere प्लेट्स में टूट गई थी। तो अर्थ का कोर हमेशा वो फोर्स एग्जर्ट करता रहेगा और उस फोर्स की वजह से ये जो प्लेट्स हैं वो मूव करेंगी। फॉर एग्जाम्पल, मैंने आपको बताया था कि गोंडवाना लैंड से इंडियन लैंड मास अलग होकर ऊपर की तरफ मूव किया और यूरेशियन लैंड मास से जाकर टकराया। तो ये मूवमेंट उसी फोर्स की वजह से हो रही है और प्लेट्स की इन मूवमेंट के कॉन्सेप्ट को कहते हैं प्लेट टेक्टोनिक्स। प्लेट का मतलब आप जानते ही हैं और टेक्टोनिक्स का मतलब होता है मूवमेंट। इन प्लेट्स की मूवमेंट भी तीन तरीके से होती है। कन्वर्जेंट यानी कि दो प्लेट्स एक दूसरे की तरफ आती हैं, डाइवर्जेंट यानी कि दो प्लेट्स एक दूसरे से दूर जाती हैं, ट्रांसफॉर्म यानी कि दो प्लेट्स एक दूसरे के बगल से मूव करती हैं। प्लेट्स की इन मूवमेंट की वजह से हमें प्लेनेट अर्थ पर काफी सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं।
जब दो कन्वर्जिंग प्लेट्स एक दूसरे की तरफ आती हैं तो उसके टकराने से माउंटेन्स का फॉर्मेशन होता है। फॉर एग्जाम्पल इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, करीबन 55 मिलियन ईयर्स पहले जब इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई तो धीरे धीरे हिमालयन माउंटेन रेंज का फॉर्मेशन हुआ। अभी भी ये प्लेट्स एक दूसरे के पास आ रही हैं और इसकी वजह से हिमालयन माउंटेन रेंज की हाइट अभी भी बढ़ रही है। इसीलिए हिमालयन रेंज को यंग फोल्ड माउंटेन्स भी कहा जाता है और हिमालयन माउंटेन रेंज में ही वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट पीक भी मौजूद है, माउंट एवरेस्ट। कमेंट में आप मुझे बताएं कि इसकी हाइट कितनी है। आप यहां देख सकते हैं इस डायग्राम में दिखा रखा है कि हमारा जो इंडियन लैंड मास था वो धीरे धीरे करके इस तरीके से आगे आया और यूरेशियन प्लेट से जाके टकराया। पहले हमारा जो इंडियन लैंड मास था ये गोंडवाना का पार्ट हुआ करता था। जब दो डाइवर्जिंग प्लेट्स एक दूसरे से दूर जाती हैं तो उसकी वजह से कुछ स्पेस क्रिएट होती है, कुछ जगह क्रिएट होती है और उस जगह से ये जो Magma है, ये हॉट लिक्विड जो है, ये बाहर निकलता है और वॉल्केनोज यानी कि ज्वालामुखी का फॉर्मेशन होता है। और हाँ, प्लेट्स की इन मूवमेंट की वजह से ही हमको अर्थक्वेक यानी कि भूकंप भी देखने को मिलते हैं और मोस्टली जहां पर दो प्लेट्स की ट्रांसफॉर्म्ड मूवमेंट होती है वहीं पर अर्थक्वेक देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये जो प्लेट्स हैं ये एक साल में लगभग 0.6 सेंटीमीटर से लेकर 10 सेंटीमीटर तक मूव करती हैं और ऐसा माना जा रहा है कि फ्यूचर में यानी कि करोड़ों साल बाद प्लेट्स की इन मूवमेंट की वजह से ये अलग अलग लैंड मासेस फिर से एक लैंड मास में कन्वर्ट हो जाएंगे। आप इस मैप में एरोज देख सकते हैं, जैसे कि ये एरो है, एक ऊपर की तरफ है, एक नीचे की तरफ है, मतलब ये डाइवर्जेंट मूवमेंट है, ये प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही हैं। वहीं अगर आप यहां पर देखें, यहां पर ये प्लेट्स एक दूसरे की तरफ आ रही हैं, यानी कि ये कन्वर्जेंट मूवमेंट है। ये रही इंडियन प्लेट और ये रही यूरेशियन प्लेट। और अगर ट्रांसफॉर्म मूवमेंट देखें तो ये दो प्लेट्स एक दूसरे के पास से मूव हो रही हैं। तो इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे हमारी प्लेनेट अर्थ अलग अलग लैंड मासेस में टूटी हुई है और अगली वीडियो में हम जानेंगे डिटेल में इन लैंड मासेस के बारे में, यानी कि कॉन्टिनेंट्स के बारे में, और साथ ही ओशंस को भी डिटेल में जानेंगे। आखिरी में ये हैं आपके लिए वीडियो रिकमेंडेशंस, इनको भी आप देख सकते हैं। साथ ही अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।